नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके इस YouTube channel hello Yuva Kisan पर। किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे गन्ना पौधे में मोथे की समस्या के बारे में। किसान भाइयों, मोथा एक बहुत ही बड़ी किसानों की समस्या है जो पौधे गन्ने में ख़ास तौर से परेशान करता है। आज हम उसी के ऊपर बात करेंगे जो पले के किसान भाई खेत बोते हैं और सूखे में उपयोग के लिए कौन सी दवाई असरकारक ज़्यादा है, उसके बारे में बात करेंगे और हम आपको उसकी डोज, प्राइस वगैरह सब इस वीडियो में आपको आगे बताएँगे। देख सकते हैं किसान भाइयों, ये गन्ना भी जमाव पर है। जमाव काफ़ी अच्छा हो रहा है, बेहतरीन जमाव है। और ये गन्ना वैरायटी भी अड़तीस है, ट्रंच मेथड से बोया हुआ गन्ना है, पलेकर खेत सिंगल लाइन में, ये सिंगल लाइन में गोल बोया था और जमाव काफ़ी अच्छा होने लगा होने लगा है। लेकिन समस्या किसान भाइयों ये है कि मोथा परेशान कर रहा है। मजदूर आज के टाइम में मिलता नहीं है, तो मोथे की समस्या को कैसे दूर करें। किसान भाइयों देखें कितना मोथा है इस खेत में और इसकी नलाई गुड़ाई करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसमें सबसे अच्छा उपयोग जो करेंगे हम मोथा घास के लिए, उस दवाई के बारे में बताएंगे और कम लागत में किसान भाइयों, क्योंकि ये ट्रंच मेथड से बोया हुआ गन्ना है, कम लागत में कैसे उपयोग करना है ये भी मैं बताऊंगा। कम लागत का मतलब ये है किसान भाइयों, हमें पूरे खेत में स्प्रे नहीं मारना है, हमें केवल ये जो गन्ना पौधा आप देख रहे हैं, ये जो गन्ना देख रहे हैं, इसके एक ब्लैंड इस साइड और एक ब्लैंड इस साइड, किसान भाइयों दो ब्लैंड, एक ब्लैंड ये इस साइड हो गई, एक ब्लैंड इस साइड हो गई, सिर्फ इतने में गन्ना का स्प्रे करना है। इसके अलावा सारे खेत में स्प्रे करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये जो बीच का एरिया आप देख रहे हैं, जो पाँच फीट के बीच का एरिया है दोनों गुलों का, इसमें हम रोटावेटर या कल्टीवेटर से नलाई कर देंगे, क्योंकि जड़ के समीप हमें फावड़ा चलाना पड़ता है, इसलिए यहाँ हम किसान भाइयों स्प्रे का उपयोग करेंगे मोथा घास के लिए। भाइयों दवाई में जो मुख्य रूप से जो होता है वो साल्ट मेन होता है। कंपनी आप कोई सी भी ले सकते हैं, रोका के नाम से भी आता है, ये ढाल के नाम से आता है। ये जो आप साल्ट देख रहे हैं ये मेन साल्ट होता है खरपतवार के लिए। इसका जो साल्ट है वही साल्ट आपको रोका में मिलेगा, जो साफेक्स का आता है यही इसमें है, या किसी और अन्य कंपनी का आप लोगे तो ये मेन साल्ट होना चाहिए। इसके द्वारा रिज़ल्ट का अच्छा पता चलता है। अनेक साल्ट हैं लेकिन उनका उपयोग अलग अलग तरीके से करना होता है, लेकिन हम जिस साल्ट की बात कर रहे हैं वो ये साल्ट है। किसान भाइयों साथ में इसका उपयोग जो है ये एक पैकेट उपयोग कर रहे हैं हम। ये पूरा चार बीघे का खेत है, लेकिन ट्रंच में हम गुल गुल में करेंगे तो केवल एक पैकेट ये सौ ग्राम का है, जिसकी कीमत 120 से 140 रुपए के बीच में ये 100 ग्राम का पैकेट आपको मिल जाता है। इसको आपको घोल लेना है बराबर मात्रा में और इसको अपने अकॉर्डिंग जिस हिसाब से आप स्प्रे करते हैं, कम पानी में काम चलाना चाहते हैं तो उसी हिसाब से आप घोल बनाकर तैयार करें। साथ में आप जूरा का उपयोग कर सकते हैं। जूरा का उपयोग अगर आपके खेत में बेल या कोई चौड़ी पत्ती की अगर घास जम रही है तो उपयोग कर सकते हैं, वरना अन्यथा इसका उपयोग करने की जूरा का कोई आवश्यकता नहीं है। किसान भाइयों, स्प्रे के रूप में आप जो नोज़ल इस्तेमाल करेंगे वो बारीक नोज़ल होनी चाहिए, जिसमें बारीक फुहार बने और वो पौधे पर समान रूप से बिखेरे। मोटी धार का स्प्रे नहीं करना है, मोटी धार बह जाती है, आपको बारीक स्प्रे का यूज़ करना है। देख सकते हैं किस प्रकार हम स्प्रे कर रहे हैं। किसान भाइयों, देख सकते हैं छः से सात दिन के बाद क्या रिज़ल्ट है। मोथा ऊपर से पीला पड़ने लगा है, ये सात दिन के बाद रिज़ल्ट है। और आगे वीडियो में हम दिखाएँगे इसको बिधाने के बाद, पानी देने के बाद क्या रिज़ल्ट आता है, क्योंकि किसी भी दवाई का रिज़ल्ट जब तक सामने नहीं आता उस दवाई के प्रचार या कि, किसान भाइयों को बारे में बताना गलत है, क्योंकि अगर उसका रिज़ल्ट ना मिले तो कोई फ़ायदा नहीं है। आगे इसको बिधाने के पश्चात हम पानी देंगे, पानी देने के पश्चात ये हरा होता है या गलता है, क्या होता है उस बारे में बताएँगे। देखिए किसान भाइयों, अब पानी देने के बाद कंडीशन देखिए क्या है मोथे की। ये बिल्कुल गलने लगा है। आप जड़ पर ध्यान देंगे तो इसकी जड़ जो गांठ है वो गलनी चालू हो गई है। भाइयों, ये मोथा धीरे धीरे गलकर समाप्त हो जाएगा और आपको जो सबसे ज़्यादा दिक्कत पड़ती थी खोदने बिधाने में और हर फावले पर आपको मोथा निकालना पड़ता था हाथ से, उस समस्या का समाधान मात्र डेढ़ सौ रुपये में इस समस्या का समाधान चार बीघे में ट्रंच मेथड के लिए हो जाता है। आप देख सकते हैं भाइयों, ये खेत पानी देने के बाद एक पड़ोस का खेत है जिसमें मोथे की दवाई नहीं लगी है। पानी देने के पश्चात आप देख सकते हैं कितना मोथा चढ़ गया है और आप इस दवाई वाले खेत में अंतर देख सकते हैं। तो आप किसी भी जानकारी के लिए जो आप जानना चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद किसान भाइयों।